आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पालो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
मैं बदलती रही हूँ। 25 साल पहले मैं जो थी उससे आज मैं बहुत भिन्न हूँ। प्रिय प्रभु, मैं भिन्न हूँ। मैं शायद तितली की स्थिति तक पहुँच रही हूँ। <laughs> वे जब सारी चीज से गुजरती हैं, वो पतंगा स्थिति और डाली के पीछे वाली स्थिति और कुएँ में जीना, फिर तरल हो जाना, अंत में वे कुएँ से निकलने के लिए संघर्ष करती हैं, फिर वे तितली बनती है केवल कुछ दिनों के लिए। क्या आप जानते हैं कि तितली का जीवन लंबा नहीं होता? कौन जाने कितने दिन का होता है। ये तो कहीं कितने दिन का? तीन दिन। तितली तीन दिन जीती। सो पता है मैंने क्या पता लगाया? तितली की स्थिति तक पहुँचते पहुँचते आप यहाँ से कूच करने की तैयारी में हैं। यीशु आपके लिए आ रहा है। <laughs> सो मुझे खुशी है कि मेरी कुछ समस्याएँ शेष है, अर्थात मैं कुछ दिन और रहूँगी। <laughs> हाँ, मैं अब भी कृमि जैसी हो जाऊँ बुरा नहीं लगेगा। इससे पता चलता है कि मेरा अभी समय नहीं आया। <laughs> अब एक बात बताती हूँ जिसे मैं सह नहीं सकती। जब मैं गलती करती हूँ और क्षमा मांगती हूँ <laughs> तो ये मुझसे सहन नहीं होता कि वे कहें कि क्षमा किया और हफ्तों मेरी उपेक्षा करते हैं, जो कि मानो मेरी ओर चीख चीख कर कहता है, मैं बदला लूँगी, इसकी कीमत वसूल करूँगी, लोहे के चने चबवा दूँगी। <laughs> जब मुझे ऑफिस में किसी को सुधारना होता है, खासकर यदि कड़ाई से सुधारना होता है, तो मैं मार्ग से हटकर भी उन्हें मालूम करा देती हूँ कि मुझे उन पर क्रोध नहीं है। जहाँ तक मेरा संबंध है वो समाप्त है और हम आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि मेरे जीवन में कोई कई दिन तक मेरे साथ ऐसा करता रहा और मुझे उससे घृणा थी। मैंने इससे सीखा कि हम क्षमा करें और प्रभु कहे भूल जाएँ।
किसी भी प्रकार का दोषण किसी के सिर पर न रखे और न कभी कभार उसका हल्का सा उल्लेख करते रहें। क्या आज यहाँ कोई मेरी बात सुन रहा है? आप यदि क्षमा करें तो क्षमा उदार हो और क्षमा संपूर्ण हो। लोगों को सताइए मत। मैंने क्षमा किया मगर तुमसे बात नहीं करूँगा। मैं क्षमा करता हूँ मगर मैं उस कमरे में नहीं आऊँगा जहाँ तुम होगे। मैं क्षमा करती हूँ मगर आज बिस्तर में मुझे छूना नहीं। मैं क्रोधित नहीं, मैंने हफ्ता भर खाना नहीं बनाया क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। <laughs> कम ऑन। गलतियों अध्याय छह पद एक को देखिए, हम वहाँ चलते हैं। <laughs> अपनी पीड़ा को नष्ट ना करें। लोग आपके प्रति जो करते हैं उससे सीखिए कि औरों के प्रति क्या नहीं करना चाहिए। वो आपको कटु न बनाने पाए, वो आपको उत्तम बनाए। परमेश्वर बड़े कामों के लिए आपको तैयार कर रहा है, मगर आपको जानना चाहिए कि लोगों से कैसा बर्ताव करना चाहिए। हमारा बर्ताव प्रभु के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये अधिक तो हमारे चरित्र के बारे में बताता है। गलतियों अध्याय छह पद एक कहता है, हे भाइयों, यदि कोई मनुष्य किसी अपराध में पकड़ा भी जाए तो तुम जो आत्मिक हो, अर्थात जो आत्मा की प्रतिक्रिया और नियंत्रण में है, तीन चीजें करेंगे। विस्तृत बाइबल कहते तीन चीजें, उसे सही करें, अर्थ सुधारें, प्रतिदान करें, उसके साथ काम करें और समस्याओं को सुलझाएँ और पुनः स्थापन करें। तीन चीजें, उसे सुधारें, प्रतिदान करें, पुनः स्थापन करें। हम तो सबको सुधारना चाहेंगे मगर उसका तो वही अंत होता है। ना प्रतिदान है और ना पुनः स्थापन है। देखिए, ये मेरे लिए महत्वपूर्ण है, मैं हाल में इसे देखती रही हूँ। नम्रता के साथ ऐसे को संभालो और अपनी भी चौकसी रखो कि तुम भी परीक्षा में ना पड़ो। और पद दो देखिए, तुम एक दूसरे के भार उठाओ और इस प्रकार मसीह की व्यवस्था को पूरी करो जो कि उसके प्रेम की व्यवस्था है। एक और चीज मुझे बर्दाश्त नहीं होती कि लोग मेरी राय को मान नहीं देते हैं यदि वो उनकी राय से भिन्न हो। क्या आपको घृणा नहीं आती जब आपकी राय उनकी राय से भिन्न हो और वे यूँ बरतते जैसे कि आप किसी दूसरे ग्रह से आए हैं, केवल इसलिए कि आप नहीं सोचते जो वे सोचते हैं? क्यों आपने ऐसा क्यों सोचा? क्योंकि मेरी सोच पर मुझे अधिकार है। तो इसका अर्थ है कि मुझे दूसरों की राय को मान देना चाहिए, है ना?
आप लोग वहाँ जाग रहे हैं ना? और मुझे अच्छा नहीं लगता यदि लोग देर से आए। सो मुझे सुनिश्चित कर लेना है कि मैं समय पर आऊँ। मुझसे छुटाई सहन नहीं होती। छोटी छोटी बातों को लेकर हंगामे करना कि आपने ये किया, आपने वो नहीं किया, वो नहीं किया। सो मैंने डेव से पूछा कि कौन सी बातें आपको अच्छी नहीं लगती। मैंने अपनी बेटी से भी पूछा, उसने कहा बातों में कितनी सच्चाई बरतूं। मैंने सोचा एक मिनट रुकना, शायद मैं नहीं जानना चाहती। मैंने सवेरे आपसे कहा था कि डेव बहुत देर तक वो सोच नहीं सके, मेरा कागज खत्म हो गया। उन्होंने कहा एक चीज से उन्हें घृणा आती कि जब वे किसी से बातें करते हैं और वो सुन नहीं रहा हो, इसका तात्पर्य यह है आप जो बोल रहे हैं उसका मेरे लिए कोई मूल्य नहीं है। डेव और मैं बहुत से लोगों के साथ घूमे जो मेरी हर बात पर खींचे रहते हैं और उनका व्यवहार बताता है कि उनकी बातों का कोई मूल्य नहीं, क्योंकि लोग उन्हीं के साथ संबंध चाहते हैं जिन्हें वे महत्वपूर्ण समझते हैं। एक बात सुन लीजिए, इस सेवकाई में डेव मायर उतने ही महत्व के हैं जितना कोई और। वे तो यूँ ही यहाँ ऊपर आकर सदा लोगों के सामने रहना नहीं चाहते, वरना डेव के बिना तो इस सेवकाई का ये रूप नहीं होता जो आज है। वे आर्थिक विषय को संभालते हैं, मुझे संभालते हैं, जो कि बहुत ही बड़ा काम है। वे मेरे छात्र हैं, मैं जहाँ जाती हूँ साथ आते हैं। मेरे ख्याल से यहाँ ऊपर आकर ये काम करना आसान है, बजाय इसके कि वहाँ बैठकर मेरे भाषण को सुनना। वे सदा एक ही चीज पर हँसते हैं। सैंडी, जरा यहाँ आना, मायर परिवार के बारे में हम हर चीज का पता कर लें कि आप हमसे सही बर्ताव कर सकें। सैंडी, मैं चाहती हूँ कि लोगों के तुम्हारे प्रति बर्ताव की ओर जो तुम्हें पसंद ना हो ध्यान देना शुरू करो और उसका लेखा रखो, फिर उस पर प्रार्थना शुरू करो, परमेश्वर ये चीजें दूसरों के प्रति न करने में मेरी मदद करे। मेरे लिए इसे करोगी? नहीं, भूल जाओ, तुम अपने लिए इसे करो, आगे बढ़ो, लेकिन मेरे बारे में ना हो,
नहीं।
वरना मुझे क्षुब्धता पर अपने टेप सुनने पड़ेंगे।
अ, किसी से मेरी बातचीत के बीच में कोई बाधा आए तो मुझे अच्छा नहीं लगता, मगर इस क्षेत्र में मेरी एक छोटी सी समस्या है, सो इससे मुझे सीख मिली कि आपके बातचीत के बीच में बाधा का हम पर क्या प्रभाव पड़ता है। इसमें मुझे उन्नति मिली क्योंकि मुझे सबक इससे मिला कि कोई मेरे साथ ऐसा करे तो मुझे कैसा लगेगा। मुझे ये भी अच्छा नहीं लगता जब लोग परमेश्वर की दी हुई वस्तु को संभालते नहीं, कष्ट होता है। नकारात्मक लोग मुझे पसंद नहीं।
लोग अच्छे लगते हैं, नकारात्मकता नहीं, क्योंकि मैं सकारात्मक व्यक्ति हूँ जो हर बात का नकारात्मक जवाब देता है, उससे निपटना मेरे लिए कठिन है। मुझे ये भी अच्छा नहीं लगता जब मुझसे छोटी सी भूल भी हो जाए, वे उंगली उठाते हैं दया देने के बजाय। सो ये चीज़ें मैं कर सकती हूँ। चार चीज़ें जो मेरे दिमाग में आई जो मुझे अच्छी नहीं लगती। कुछ चीज़ें जो मैं करती हूँ, मैंने सीखा है। मैं पहले तो यहाँ सहायता सेवकाई में हूँ। मुझे समस्या होती थी कि छोटे से छोटा काम भी मेरे निर्देश के अनुसार हो, ढिलाई से काम लेना मुझे सीखना पड़ा और उन्हें जो है बने रहने दिया और उस ढांचे में ना डाला जो मैं चाहती थी।
आमीन। धन्यवाद। अपनी पीड़ा को नष्ट ना करो। कुलुसियो तीन उन्नीस में आइए वहाँ चलें। कुलुसियो तीन उन्नीस कहता है, पतियों अपनी पत्नी से प्रेम रखो, उनसे प्रेम भाव, दया की भावना रखो, उनके साथ कठोर या कड़वे या बदले की भावना ना रखो। स्पष्ट है कि यही चीज स्त्रियों पर भी लागू होनी चाहिए। पति अपनी पत्नी पर कटु क्यों हो या एक स्त्री अपने पति पर कटु क्यों होगी? उनके कटु होने का सबसे बड़ा कारण मैं बताऊं, क्योंकि जो आपके साथ रिश्ते में है वो आपकी आशाओं को परिपूर्ण नहीं करता। एकमात्र समस्या यह है कि वे नहीं जानते कि आपकी आशाएँ क्या हैं। <laughs> कभी-कभी हम लोगों से आशा करते हैं कि वे हमारे लिए कुछ करेंगे जो केवल प्रभु कर सकता है। अक्सर हम लोगों से आशा रखते हैं कि हमें हमारा मूल्य देंगे, किंतु केवल परमेश्वर ही इसे कर सकता है। हम लोगों से बिगड़ते क्योंकि हमें जो चाहिए वे समय पर नहीं दे रहे हैं, किंतु हमें भी चीजें गलत कारणों के लिए चाहिए। आपको बता देना चाहिए कि आपको क्या चाहिए। संचार कीजिए, उन्हें मन को पढ़ने वाले ना समझें। कभी-कभी हम लोगों पर कटु हो जाते हैं क्योंकि वे हमें सुखी नहीं कर रहे। अब जो मैं कहने वाली हूं उसे ध्यान से सुनिए। हमारा सुख भीतर से आता है, यह किसी और का काम नहीं कि आपको सुखी करे। <laughs> मैं नहीं जानती मैं इससे सहमत हूं कि नहीं। हाँ, मुझे प्रतीत है कि डेव को मेरी खुशी को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए, मगर मैं उनसे सदा सुखी पाने की आशा नहीं कर सकती। क्या होता है यदि सोमवार रात को मैं उनसे एक काम करवाना चाहूँ और वे कहें नहीं नहीं सोमवार रात को मैं फुटबॉल देखूँगा, इसकी तो मुझे आशा ही नहीं थी, और अचानक मेरी आशाएँ चूर चूर हो गईं, सारी बातें और उलझ गईं। अब मैं कह सकती हूँ कि देखिए, आप मुझे सुखी नहीं कर रहे। <laughs> या मैं सुखी होने का निर्णय कर सकती हूँ। आमीन। कम ऑन, सो मत जाना। आप में से कितने मेरे साथ हैं? जानते हैं हम लोग दूसरों पर कितने निर्भर हैं कि वे हमें सुखी करें? किसी और से आशा मत रखिए कि वे आपको सुखी करेगा, आप सुखी हो जाइए। आपको सुखी करने के लिए किसी और को खोजने की बजाय आप प्रतिदिन सवेरे उठकर देखिए कि आप कितनों को सुखी कर सकते हैं, और जब आप दूसरों को सुखी करेंगे परमेश्वर आपको सुखी करेगा। यही प्रगति का नियम है। आप एक बीज बोइए, फिर कटनी काटिए। या शायद कोई पुरुष अपनी पत्नी के प्रति कटु इसलिए कि वह उसकी तरह सुंदर नहीं लगती। वो शादी के समय जितनी सुंदर थी उतनी अब नहीं। काम में व्यस्त मेरी सेक्रेटरी की तरह भी नहीं। यही सच्चा जीवन है, अभिनय नहीं। हम फिल्मी सितारों की तरह नहीं, मेकअप के साथ बिस्तर से नहीं उठते हैं। ये फिल्मी अभिनेत्रियां जब जागती हैं तब कैसी दिखती होंगी? Good night. जागते ही उनका पहला काम है परस्पर चुंबन लेना। डेव मुझे नहीं चूमते जब मैं सोकर उठती हूं। <laughs> नाटकीय जीवन और सच्चे जीवन में अंतर को समझना चाहिए। आप महिलाओं में से कुछ इन बेवकूफ बनाने वाले नाटकों को देखती हैं और फिर आप इस सपनों की दुनिया में जीने लगती हैं और किसी चीज से आपको तृप्ति नहीं मिलती। हम्म। मुझे देखिए, कटुता अक्सर शुरू होती है छोटी-छोटी खीजों से जिनका हम अंत नहीं करते। आपके जीवन में शायद ऐसे विषय हैं जिनका आपको बिल्कुल अंत कर देना चाहिए, क्योंकि आपके पास उसके की आपके प्रति सारी अन्याय रिकॉर्ड पर अंकित हैं। उसे आपको पोंछकर साफ कर देना चाहिए। अपने कंप्यूटर पर जब मैं कोई काम कर चुकती हूँ, एक छोटा सा ट्रैश कैन वहां है जिसमें मैं अपनी फाइल के सारे विषय जो मैं रखती हूँ डाल देती हूँ। एक बार यदि उसमें डाल दिया तो मुझे फिर कभी वापस नहीं मिल सकता। आप में से कुछों के जीवन में ऐसी कोई बात है जिसे आपको लिटिल माउस को डाल देना चाहिए। <laughs> आपके पास कंप्यूटर न हो तो आप समझेंगे मैं पागल हूं, और आपको उसे फाइल से हटा देना चाहिए, अपने डिस्क से, उस ट्रैश कैन में, फिर उसे छोड़ दीजिए। उससे छुटकारा पाइए, बढ़िए, भूल जाइए और आगे निकलिए। उसकी बात सोचना छोड़िए, उसके बारे में बातें ना करें, उससे किसी को सताना छोड़िए। अपनी पीड़ा को नष्ट ना कीजिए। यह संभव नहीं कि आप जीवन काट लें और आपको दुख दर्द का अनुभव ना हो, किंतु अपनी पीड़ा को नष्ट ना करें। आपको भावनात्मक पीड़ा होगी, रिश्तों में पीड़ा, शारीरिक पीड़ा, मानसिक पीड़ा, आर्थिक, आत्मिक, नौकरी की इत्यादि।
परंतु यीशु ने कहा था यूहन्ना छह बारह में, बचे हुए टुकड़े बटोर लो कि कुछ फेंका ना जाए। ये रोबदार बात है। टुकड़े बटोर लो, जब कभी आपको पीड़ा हो प्रभु को दे दीजिए। अक्सर प्रभु हमें चीजों में से गुजरने देता है कि हम जाने कि अन्य लोग जो इन चीजों से गुजर रहे हैं उनकी सेवा कैसे करें। आपको एक बात बताती हूं, मेरी ओर देखिए सुंदर औरत। अगर तुम्हें प्रभु के प्रयोग में होना है तो थोड़ा सा अनुभव होना चाहिए, क्योंकि अनुभवी कर्मचारियों की प्रभु बाट जो रहा है। मेरी बात सुनी आपने? परमेश्वर पहले हमें बुलाता है और हमें तैयार करता है, फिर उस बुलावे में हमें छोड़ता है। परमेश्वर बड़े-बड़े काम करने के लिए कितने लोगों को बुलाता है, किंतु वे तैयारी की स्थिति से नहीं गुजरते। हर दर्द भरी बात से, हर कठिनाई से वे भागते हैं, हर कठिन रिश्ते से, हर कठिन नौकरी से, हर मुश्किल से भागने में ही वे अपना सारा जीवन बिता देते हैं। यदि एक पास्टर उन्हें सुधारता है तो वो दूसरे चर्च में चले जाते हैं। यदि किसी प्रचार या शिक्षण के दायरे में हो जो उन्हें थोड़ा बहुत कड़ा लगे तो वे और किसी की सुनते हैं जो उनकी मनचाही चीज बताता है। <laughs> ये सच है ना? बाइबल के कहे अनुसार हर चीज आपकी हो सकती है। दूसरों के पास जो है उसे डाह मत कीजिए जब तक कि आप वो ना करें जो उन्होंने किया उसे पाने के लिए। चुपचाप बैठकर दूसरों के पास जो है उसे डाह मत कीजिए जब तक कि आप वो ना करें जो उन्होंने किया उसे पाने के लिए। प्रभु उन्हें मुझसे ज्यादा आशीष दे रहा है, बकवास है। उन्होंने सही बीज बोए हैं। आमीन। मैं इसे फिर कहना चाहूंगी, परमेश्वर ने बहुत से लोगों के जीवन में बुलावा भेजा है, मगर आपको अनुभव प्राप्त होना चाहिए। एक बात मेरी सुन लीजिए, अनुभव बहुमूल्य वस्तु है। बाइबल यीशु के बारे में भी कहती कि वो आदि उद्धारकर्ता बनने को तैयार था अपने अनुभव के माध्यम से। ये इब्रानियों अध्याय पाँच आठ नौ में है कि और पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठाकर आज्ञा माननी सीखी जीवन के विभिन्न अनुभवों द्वारा और सिद्ध बनकर सदाकाल के उद्धार का कारण हो गया। आप मेरी बातें सुन रहे हैं? आपको कुछ अनुभव होना चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए कि पीड़ा क्या होती है ताकि दुखियारों को सही सेवा बांट सकें। <laughs> आमीन। मैं बताती हूं, अनुभव जिसकी मैं बात कर रही हूं वही अभिषिक्त शिक्षण और प्राणहीन सिद्धांत के बीच का अंतर है। क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जो बताते हैं कि वे जो कुछ जानते वो कहीं किसी पुस्तक से पाए और जीवन में उन्हें लागू करना वे नहीं जानते। मैं नरक जाकर लौट आई हूं, मैं जानती हूं कि मैं क्या बोल रही हूं। आमीन। मैं त्याग दी गई, मेरे साथ यौन दुर्व्यवहार हुआ, एक शादी हुई जिसमें मेरे पति ने मुझे ठग लिया और दूसरी स्त्रियों के साथ घूमता रहा, मुझे सहारा नहीं दिया। मैं जानती हूं कि अकेले रहना।
किसे कहते हैं जहाँ मदद को कोई न हो, भयभीत होना किसे कहते हैं मैं जानती हूँ। मैं ये भी जानती हूँ और ये भी जानती हूँ कि परमेश्वर के वचन का आसरा लेना किसे कहते हैं और प्रभु की आज्ञा का पालन करना डटकर। यही सही शब्द है यहाँ पर, डटकर। आप इसे एक आध सप्ताह करके आशा नहीं कर सकते कि परमेश्वर जीवन भर के बुरे चुनावों को रातों रात सही कर देगा। अब मेरी शादी हुए 35 साल हो गए, एक अद्भुत पुरुष से शादी हुई और मेरा प्रेम प्रतिदिन बढ़ता ही जाता है। मेरे 4 बच्चे हैं, पवित्र आत्मा में बपतिस्मा लिए हुए, सभी सेविकाई में काम कर रहे हैं, सब विश्वासियों से विवाहित। परमेश्वर की आशीष ने मुझे हर क्षेत्र में धन्य किया है। मैं बहुत सुखी हूं, इतना कि सहन न हो। क्या आप जानते हैं कि आपको अपने अनुभव के उपयोग से दूसरों की मदद करना चाहिए? जो सीख आपने मुश्किलों से गुजरकर सीखी है, उन्हें न केवल अपने जीवन पर लागू करें वरन उससे दूसरों की भी मदद करें। हमारे साथ हमेशा जो होता है उसे हम रोक तो नहीं सकते, लेकिन उन परिस्थितियों का सामना कैसे करें ये हम सीख सकते हैं। कभी-कभी हम सभी जल जाते हैं, लेकिन अगर हम कड़वाहट में ही रहेंगे तो हम हमारे परिश्रम को व्यर्थ गंवा रहे हैं। आपका दर्द किसी और के लिए भलाई उत्पन्न करे। मेरा विश्वास है कि आज का संदेश सुनकर आप लोगों को इसी वक्त प्रार्थना करके किसी को क्षमा करना होगा, बदले की भावना हटानी होगी, कड़वाहट दूर करनी होगी, और शुरुआत होती है निर्णय से। और जब आपको सही ना भी लगे तो भी आपको सही करना होगा। आपको गलत महसूस हो तो भी आप सही करने का निर्णय ले सकते हैं। आज मैं आपको प्रार्थना में ले चलूंगी और फिर प्रोत्साहित करूंगी कि प्रार्थना आरंभ करें कि प्रभु आपके दुश्मनों को आशीष दे। बाइबल के अनुसार करें, उनकी बुराई ना करें, नकारात्मकता में उनके बारे में बातें ना करें। प्रार्थना करें कि जो सही तरीका है उसे प्रभु उनसे निपटे और उन्हें आशीष दे। तब आपके अंदर नयापन और ताजापन पनपेगा जो आप में अत्यधिक आनंद लाएगा। और जिन्होंने आपको चोट पहुंचाई आप उन्हें प्रभु के हाथों सौंपेंगे ताकि वो उनसे निपट सके। तो आइए इसी वक्त प्रार्थना करें। परमेश्वर पिता, मैं मांगती हूँ कि आप उन सबको छुएं जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, जिनमें क्षमाहीनता, कड़वाहट और दूसरों के प्रति द्वेष की भावना है या जिन्हें दूसरों पर क्रोध है किसी कारणवश। हम जानते हैं प्रभु कि भावात्मक रूप से इसे करना कठिन है, लेकिन मैं चाहती हूं कि आप एक विशेष महिमा दें इसी वक्त। मैं मांगती हूं कि आप लोगों के हृदय तक जाएं, उस गहराई तक जहां सिर्फ आप जा सकते हैं, और उनके घावों को चंगा करें, उन चोटों को चंगा करें और चंगाई की दवा उंडेलें इसी वक्त।
आपका धन्यवाद प्रभु कि आप आज लोगों को महिमा देने की उनके हृदय से न सिर्फ पुराने घाव मिट जाएँ, वरन विशेष महिमा दे कि वे दुश्मन के लिए प्रार्थना कर सकें, उनके बारे में नकारात्मक बातें न कहें। मेरा विश्वास है प्रभु कि आप उनके जीवन में न्याय लाएँगे। मैं आपसे मांगती हूँ प्रभु कि लोगों को दुगनी आशीष दें उनकी पिछली समस्याओं के लिए, यीशु के नाम में, आमीन। ठीक है, मुझे प्रतीति की आपके लिए नई शुरुआत है, आपसे मिलने की फिर आशा है।
आप जितना जानते हैं उससे भी अधिक आप हमारे लिए Joyce Meyer Ministries एशिया में महत्वपूर्ण हैं। हम आपकी सराहना करते हैं। आप सौभाग्यों का धन्यवाद देते हैं कि इस संसार भर की सेवकाई को आप सफल कर रहे हैं। एक साथ हम भूखों को भोजन, गरीबों को कपड़े दे रहे हैं और पूरे संसार में सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं। हमसे आज ही संपर्क करें या लॉग करें J M M India dot O R G. अपने प्रार्थना निवेदन भेजें, हमारे स्रोत के विषय जानें, Joyce की सभाओं के विषय जानें और जैसे हम पूरे संसार में मसीह के प्रेम को बांटते हैं तो आप हमारे साथ सहभागी हो जाएँ।